बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ में dahi gosht की बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सबसे पहले कुकर में तीन चम्मच ऑयल को गर्म कर लिया है मैंने। इसमें कुछ गड़े गरम मसाले, तीन से चार लौंग, काली मिर्च, दालचीनी का स्टिक और स्टार फूल ऐड कर देंगे। आप गोश्त जो है वो बोनलेस ऐड कर लिया है मैंने और इसे भी हम अच्छे से भून रहे हैं। गोश्त को तकरीबन पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भून लेना है ताकि गोश्त का जो है वो कलर चेंज हो जाए और इसकी स्मेल जो होती है वो निकल जाए। तो अच्छे से पहले मैं इसको गोश्त को जो है वो भून रही हूँ ऑयल में। अगर आप चाहें तो सरसों का ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, मगर मैं यहाँ पर नॉर्मल रिफाइंड ऑयल जो सनफ्लावर ऑयल है वही यूज़ करती हूँ। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि गोश्त की स्मेल और अदरक लहसुन की स्मेल आपस में अच्छे से निकल जाए। अब मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। तीन से चार हरी मिर्ची और दो से तीन लाल मिर्ची सूखी वाली ऐड कर दूँगी और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी दो चम्मच भर के धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी सिर्फ कलर के लिए हल्दी पाउडर। अगर आप चाहें तो हल्दी पाउडर को जो है वो स्किप कर सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से भून लेंगे। अभी आप देख सकते हैं गोश्त का जो है वो सारा पानी जो है वो ड्राई होने लगा है धीरे धीरे और ऑयल जो है वो सरफेस पे आने लगा है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं ऐड कर दूंगी तीन बड़े प्याज को, जिसको मैंने बिना पानी के पीस लिया है, वो ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज इसमें है ना, आप चाहे तो थोड़ी कम क्वांटिटी में भी यूज़ कर सकते हैं और लेकिन इसका मसाला जो है वो थोड़ा ज़्यादा बनाने के लिए मैंने तीन प्याज का इसमें यूज़ किया है। तो प्याज डालने के बाद इसे हम अच्छे से भून लेंगे पाँच से दस मिनट तक के लिए और इसको हम इसमें ऐड कर देंगे आधा ग्लास पानी और इसकी हम ले लेंगे तीन विसल। तीन विसल लेने के बाद हमारा गोश्त जो है वो अच्छे से गल चुका है और आप देख सकते हैं गोश्त में बहुत सारा भी पानी है और गोश्त हमारा देख सकते हैं गल भी चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दही। तो दही थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में जाएगा इसमें और लगभग इसमें जाएगा हमारा एक कप भर के पूरा दही। तो दही डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सारा पानी जितना भी है इसमें दही का और गोश्त का वो सारा हमें पूरा सुखा लेना है, तभी इसका मसाला जो है वो अच्छे से बन जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं इसको हम रख देंगे दस से पंद्रह मिनट तक के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर, ताकि इसका पानी पूरा ड्राई हो जाए। और अभी आप देख सकते हैं मसाला कितने अच्छी तरीके से भुन चुका है, पूरा पानी जो है वो पूरा ड्राई हो चुका है, ऑयल जो है वो सरफेस पे आ चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गरम मसाला पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छे से खुशबू आती है और इसका टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है।
और अभी मैं इसमें ऐड कर दूँगी अमूल की फ़्रेश क्रीम। अगर आपके पास दूध पर जमी हुई जो मलाई होती है वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अमूल फ्रेश क्रीम ऐड कर दूँगी आधा कप के करीब और इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। क्रीम डालने के वक्त आप गैस की फ्लेम जो है वो बिल्कुल लो रखिए, नहीं तो क्रीम जो है वो फटने लग जाएगी। तभी आप देख सकते हैं क्रीम डालने से इसका जो है फ्लेवर बहुत रिच हो गया है। अब मैं इस, ये क्रीम के डब्बे में थोड़ा सा पानी ऐड करके वो भी इसको मिलाकर डाल दूँगी ताकि ग्रेवी जो है वो हमारी थोड़ी अच्छे से हल्की पतली हो जाए। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फिर हम लो गैस पर पकने देंगे अराउंड 10 से 12 मिनट तक के लिए, ताकि क्रीम अच्छे से पक जाए और पूरा जो अच्छे से इसका ऑयल है वो छूट जाए। और ये हमारा dahi gosht पराठे नान के साथ खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।